श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, अगर आप लोगों के जीवन में बहुत सारी दुख समस्याएं हैं, आप लोग हार चुके हैं, आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना चाहिए, आपने सभी उपाय भी करके देख लिए हैं, पर जब भी आपके वह दुख नहीं दूर हो रहे हैं, तो दोस्तों उसके लिए आपको यह विशेष उपाय ज़रूर करना चाहिए। इस उपाय को करने से आपके जीवन में जितने भी सारे दुख हैं वह सभी दूर हो जाएंगे। जो व्यक्ति इस उपाय को करेगा उसके जीवन से सारे दुख समाप्त होंगे। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि अगर आप लोग प्रतिदिन शिवलिंग पर जल चढ़ाने जाते हैं तो तो अच्छी बात है, नहीं भी जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पर कोशिश करें कि प्रतिदिन जो है एक लोटा जल अपने घर के परिंडे, मतलब जहाँ पर आपका पीने का पानी रखा जाता हो, वहाँ से एक लोटा जल भरकर शिव जी के मंदिर जाकर शिवलिंग के ऊपर उस एक लोटे जल को चढ़ाकर अपने साथ बेलपत्र अगर लाए हैं या फूल लाए हैं तो एक लोटा जल समर्पित करने के बाद फूल बेलपत्र समर्पित कर दीजिए। उसके बाद जो एक लोटा जल आप लोगों ने शिवलिंग के ऊपर समर्पित किया है, वो जो बहता हुआ शिवलिंग से जलाधारी से और जलाधारी से नीचे गिरता है, उस जल को अपने जो है सीधे हाथ की हथेली में लगाकर, सीधे हाथ की हथेली की जो उंगलियां होंगी उनमें लगाकर आपको इस जल को तीन जगहों पर स्पर्श कराना है, मतलब अपनी इन उंगलियों को तीन जगहों पर लगाना है। कौन सी वो जगह है? देखिए, सबसे पहले तो जो जल आपने चढ़ा दिया है उस जल, वो जो जल जो है शिवलिंग से स्पर्श होता हुआ आ रहा है, उसी जल को आपको लेना है, ना कि अपने लोटे के जल को, ठीक है। जो जल आपने शिवलिंग पर चढ़ा दिया वो जो जल जलाधारी से नीचे गिरने वाला होगा उसी स्थान से आपको शिवलिंग से जल अपने हाथ में ले लेना है, मतलब सीधे हाथ के जरिए वहाँ पर रख देना है, आपकी उंगलियों में जल आ जाएगा। जल आने के बाद सबसे पहले आपको इस जल को अपने दोनों नयनों में लगाना है। दोनों नयनों में लगाने के बाद इसी जल को अपने कंठ पर लगाना है, मतलब अपने गले पर लगाना है। फिर इसी जल को अपने मस्तिष्क पर लगाना है, मतलब अपना जो सर का जो आगे का भाग होता है इस स्थान पर लगाना है, ठीक है। तो यह जो है तीन जगहों पर आपको इस जल को लगाना है, पर आपको शिवलिंग से सिर्फ एक ही बार जल लेना है, ठीक है। एक ही बार अपनी सीधे हाथ की हथेली वहाँ पर रखना है ताकि जो जल है शिवलिंग पर चढ़ा हुआ वो आपके हाथ में आ जाए। एक ही बार लेना है, पर लगाना इसे तीन जगहों पर है। इस उपाय को करने से आपके सारे ग्रह, जितने भी ग्रह आपके परेशान करते हैं, दुख समस्याएं देते हैं, तो वह सभी ग्रह आपके ठीक होंगे, आपके जीवन से सारी दुख समस्याएं दूर होंगी। ज़रूर करके देखिए। और अगर आप लोग एक लोटा जल लेकर नहीं भी जाते हैं, सिर्फ शिव जी के दर्शन करने जाते हैं, तो आप उस समय जो शिवलिंग पर जल चढ़ा हुआ हो, शिवलिंग पर जो जल बहता हुआ आ रहा हो, बस उसी बहते हुए जल पर अपना हाथ रखकर उसे अपने इन तीन स्थान पर लगा लीजिए। नयनों में, आँखों में, कंठ पर, गले में और मस्तिष्क पर, आपके आगे वाला जो सर का हिस्सा रहता है उस स्थान पर। निश्चित ही भगवान शिव का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। ज़रूर करके देखिए, बहुत ही विशेष उपाय है। कोई भी समस्या आती है कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।